Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए Banana Cake की रेसिपी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और रेसिपी अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फिर शुरू करते हैं।
तो यहाँ मैंने ये दो रिब Bananas लिए हैं, इन्हें कट कर लिया है और ये मिक्सर में हम डालेंगे और साथ ही में हम ये डालेंगे इसमें वन थर्ड cup sugar और वन थर्ड cup ही ये वार्म milk है और हाफ कप हम लेंगे नॉन फ्लेवर oil. साथ में मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच बटर मेल्ट करके लिया है, इसे भी डाल देंगे और अब हम इन सब चीज़ों को ग्राइंड करेंगे। तो ये देखिए, ये सारी चीज़ों को हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो हमारी वेट ingredient रेडी हो गई है। चलिए अब हम इसमें ड्राई ingredient ऐड करते हैं। तो इसके ऊपर मैंने रखी है ये छन्नी और इसमें मैं ये डाल रही हूँ एक cup आटा और ये आधा cup maida और यहाँ पे हम डालेंगे ये वन teaspoon backing powder और वन फोर teaspoon backing powder और हम डालेंगे इसमें वन फोर teaspoon ही backing soda, खाने वाला सोडा और वन फोर teaspoon ही cinnamon powder. इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से छान लेंगे। और अब हम इसे जेंटली मिक्स करेंगे। तो जैसा आप देख पा रहे हैं अभी ये हमें ड्राई लग रहा है। तो हम एक काम करते हैं, इसमें वन फोर्थ cup milk हम इसमें और ऐड कर लेते हैं और इसको थोड़ा स्मूदी टेक्सचर आने तक बेट करते हैं। तो ये लीजिए हमारा बैटर बनके तैयार हो गया है। देखिए इस कंसिस्टेंसी तक हमें इसे रखना है, ज़्यादा रनिंग नहीं रखना है, थोड़ा सा ड्राई ही रखेंगे। तो अब हम इसको बेक करने के लिए टिन में शिफ्ट करेंगे।
तो यहाँ पे मैंने टिन में बटर पेपर लगाया है। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो पहले आप उसमें ऑयल लगा के और फिर आप मैदे की डस्टिंग कर लीजिएगा। तो हम अपना बैटर टिन में शिफ्ट कर देंगे। और इसके बाद हम टिन को अच्छे से टैप करेंगे ताकि जो इसके अंदर बबल्स हों वो निकल जाएं। तो यहाँ पे मैं ये मास्क मेलन के सीड्स को ऊपर से डेकोरेट करने के लिए डाल रही हूँ। और साथ में ही मैंने ये kishmish ली है, इसमें ब्लैक kishmish और हमारी रेड kishmish है। इसके अलावा भी अगर आपको कोई और ड्राई फ्रूट पसंद है तो आप वो भी इस पर डाल सकते हैं। तो चलिए इसे बेक करते हैं। तो ये पतीला मैंने यहाँ गर्म होने के लिए रख दिया था और अब हम इसमें अपना जो केक है उसे बेक होने के लिए रख देंगे। इसको बेक होने में कम से कम 25 टू 30 मिनट्स जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, 30 मिनट के बाद मैं इस केक को चेक करने जा रही हूँ। देखते हैं ये पका है या इसमें कोई कसर बाकी है। तो इसमें नाइफ़ डाल के हम देखेंगे। नाइफ़ तो बिल्कुल क्लियर है, ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल क्लीन निकला है। इसका मतलब केक जो है हमारा बेक हो चुका है। तो अब हम इसको कम से कम 15 से 20 मिनट इसी में छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। उसके बाद हम इसको डीमोल्ड करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने केक को डीमोल्ड कर दिया है। देखिए ये कितना सॉफ्ट बना है। मैं इसको कट करके दिखाती हूँ आपको। तो देखिए आप जैसा देख पा रहे हैं तो स्पंजी केक बनके तैयार हुआ है हमारा। ये देखिए इसके अंदर की जाली भी बहुत बढ़िया से बन के आई है। ये देखिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा Banana Cake बनके तैयार है। आप भी इस रेसिपी को घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये बहुत ही सॉफ्ट है। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये देखिए, ये हाथ में इसको हम जब स्क्वीज़ कर रहे हैं तो ये देखिए, ये अपनी जाली इसकी वापस आ जा रही है। देखिए, देखा ना आपने, ये कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की रेसिपी। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं तब तक अगली रेसिपी में।